Hello dear children. From today we are going to start writing with a great fun. Today I will taught you standing lines. देखो बच्चों, आज हम सीखेंगे स्टैंडिंग लाइंस, खड़ी रेखाएँ। आपको मम्मी से इस तरह के बिंदु बना के लेने हैं, पॉइंट्स बना के लेने हैं। इस तरह से दो दो पॉइंट्स जो है वो मम्मी से बना के लेने हैं। और आपको बहुत ही इजी काम दे रही हूँ मैं आज। इस दो पॉइंट्स को, इस दो बिंदुओं को, इन दो बिंदुओं को आपको सिर्फ जोड़ना है। पेंसिल को अच्छी तरह से आपको होल्ड करना है और इन दो बिंदुओं को जोड़ना है। आसान है ना? देखो जिस तरह से मैं कर रही हूँ उसी तरह से आपको भी करना है। यहाँ पे मैंने पेन यूज़ किया है, लेकिन आपको सिर्फ पेंसिल यूज़ करना है। आपको दिखना चाहिए, इसीलिए मैंने यहाँ पे ब्लैक पेन यूज़ किया है, बट आपको सिर्फ पेंसिल ही यूज़ करनी है। स्टैंडिंग लाइन मीन्स खड़ी रेखाएँ। दो पॉइंट्स को आपको इस तरह से मिलाना है। थ्री इन वन नोटबुक में आपको स्टैंडिंग लाइन का ये पूरा जिस तरह से मैंने किया है वैसे काम आपको फुल पेज भर के करना है। Okay children.
Do some activity. तो इस एक्टिविटी के लिए स्टैंडिंग लाइन के रिगार्डिंग ये जो एक्टिविटी है इसके लिए हमको चाहिए है ये ए फोर साइज का प्लेन पेपर, उस पर हमने हेडिंग दिया है स्टैंडिंग लाइंस एक्टिविटी और ये वाटर कलर्स। तो सबसे पहले हम हमारी फिंगर को फिंगर को इस तरह से कलर में डिप करेंगे और इस डिप की हुई फिंगर को हम डायरेक्टली पेपर में रख के लाइन खींचेंगे और एक बार करके देखते हैं। देखिए बड़ा मज़ा आ रहा है। आप अलग-अलग कलर भी यूज़ कर सकते हो इस एक्टिविटी के लिए। ये देखिए हमने, अगर आपको थोड़ा डिफ़िकल्ट जा रहा है तो आप पेरेंट्स से डॉट भी बना के ले सकते हैं। आप अलग कलर भी यूज़ कर सकते हैं। अगर पहली लाइन में आपने रेड यूज़ किया तो सेकंड लाइन में आप ब्लू यूज़ कर सकते हो, थर्ड लाइन में ग्रीन यूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पे एक ही कलर से किया हुआ है।
आपको अगर डिफ़िकल्ट जा रहा है तो बिंदु बना के ले सकते हो, मतलब पॉइंट्स बना के भी आप कर सकते हो। देखो बड़ा मज़ा आ रहा है कलर से खेलने में, वैसे भी बहुत मज़ा आता है, आपको भी आएगा। आप ये एक्टिविटी ज़रूर करना और फाइल में लगाना। Okay, thank you dear children, bye bye.